हेलो दोस्तों, मैं harshita और आप देख रहे हैं twins my world care. Thumbnail देख के समझ ही गए होंगे, लेकिन video की शुरुआत में आपसे एक Disclaimer ये बोलना चाहती हूँ कि मैं और मेरे दोनों चैनल जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करते हैं। इनफैक्ट India में जेंडर का सिलेक्शन करना इलीगल है। बहुत सारे लोगों की वजह से इसे इलीगल माना गया है, क्योंकि बहुत हद तक ऐसी ऐसी सारी चीज़ें हुई हैं जिसे सुनकर आपके रूह तक कांप जाएंगे। तो ये सारे videos आपके फन गेम के लिए हैं, एंटरटेनमेंट के लिए हैं। इनका सच्चाई से और इसको कह सकते हैं कि रियलिटी से बहुत ज़्यादा संबंध नहीं होता है। इनफैक्ट ये सारी videos आपको 95%, 97% आपको प्रूफ कर देंगी, बट श्योरिटी कोई भी नहीं देता है। इनफैक्ट अगर आपको कोई भी videos अगर इस तरह के बना रहे हैं तो उनकी कोई भी श्योरिटी नहीं होती है। श्योरिटी हो जाएगी तो क्या वो भगवान नहीं बन जाएंगे? और ये सिर्फ आपके भगवान के हाथ में है कि वो आपको at the time of delivery क्या देने वाला है, क्योंकि फाइनल सरप्राइज़ तो उनके ही हाथ में है और सरप्राइज़ का मज़ा भी तभी आता है जब आपको at the time of surprise वो चीज़ें मिले। तो इस video को बस एंटरटेनमेंट के पर्पज़ से देखिए और इसका कोई भी मकसद नहीं है। तो जैसे मैंने आपको अभी थंबनेल लिख के बताया है कि सच में ऐसा बहुत सारे ऐसे प्रेडिक्शन हुए हैं, लेकिन फिर भी श्योरिटी नहीं होती है। तो कुछ मैंने ऐसे पॉइंट्स को फाइंड आउट किया है जिससे कि आप एक अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन ये भी अनुमान कितने हद तक सही होगा इसकी गारंटी मैं नहीं दे रही हूँ। मेरे, मैंने कुछ अपने रिपोर्ट्स बहुत सारे ऐसे देखे, कुछ अपने घर को मैं ठीक कर रही थी तो कुछ सारे रिपोर्ट्स मेरे हाथ लगे। तो आपको मैं बता दूं, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन अपने बारे में बता दूं कि मेरी दो Pregnancy हुई है। पहली Pregnancy में मुझे बेबी बॉय कंसीव हुआ। दूसरी Pregnancy जो कि मेरी ट्विन Pregnancy हुई है, जिसमें मुझे बेबी बॉय और बेबी गर्ल दोनों हुए हैं। तो उन दोनों प्रेगनेंसीज में मेरी क्या-क्या रिपोर्ट्स हैं उसको मैं बस ऐसे कोरिलेट कर रही थी, बस देख रही थी एज अ रैंडम, क्योंकि मेरे हाथ लग गए थे। तो अननोइंगली मैंने बहुत ऐसे फैक्ट देखे जो कि मुझे लगा कि मे बी शायद ये video इसके ऊपर बनानी चाहिए। लेकिन फिर भी जहाँ जहाँ जितने भी लोगों से मैंने बात की, जितने मेरे दोस्त हैं या कभी ऐसे Ultrasound Report के बारे में अगर कुछ बातें होती हैं तो ये बातें सच निकल के आई हैं कि मैक्सिमम केसेस में, मैं मैक्सिमम कह रही हूँ, याद रखिएगा 100% नहीं कह रही हूँ, मैक्सिमम केसेस में Anterior placenta जो होती हैं वो बेबी बॉय को इंडिकेट करती हैं मैक्सिमम केसेस में। लेकिन फिर भी बहुत सारी ऐसी दोस्त हैं मेरी जिनकी Anterior placenta थी लेकिन उनको बेबी गर्ल्स हुई हैं। तो ये बातें हैं कि किसी के साथ तो ये प्रूव हुई हैं लेकिन किसी के साथ प्रूव नहीं हुई हैं। लाइकवाइज अगर Anterior placenta है तो that means कि ये कहीं ना कहीं बॉय का इंडिकेशन है, और ये अगर पोस्टीरियर है तो ये कहीं ना कहीं आपको गर्ल का इंडिकेशन है। But there is a not surety, कोई भी श्योरिटी नहीं है। अगर आपको फन वे में लगता है, मैंने खुद अपनी दोनों प्रेगनेंसीज में कोरिलेट किया। अब बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल होगा कि आप ट्विन Pregnancy में आप कैसे जान सकती हैं कि आपके बेबी बॉय का ही एंटीरियर था और बेबी गर्ल का पोस्टीरियर था। तो देखिए मैंने डिफ्रेंशिएट कैसे किया, मैं भी मेरे दोनों बच्चों के वेट में कुछ डिफरेंस था, तो जब वो लोग पैदा हुए तो मुझे एक अंदाज़ा लग गया, मुझे पता चल गया कि हाँ बेबी बॉय कौन था गर्भ में और बेबी गर्ल कौन थी। तो एक कोरिलेशन जब मैंने उसे अच्छे से पढ़ा, उस सारे रिपोर्ट्स को मैंने पढ़ा, तो मैंने कोरिलेट किया कि फर्स्ट Pregnancy में भी जब मेरे बेटे के टाइम पे भी Anterior placenta ही था और इस केस में भी जहाँ मेरी ट्विन Pregnancy थी उस केस में भी Anterior placenta ही बॉय को इंडिकेट कर रहा था और जो पोस्टीरियर थी वो मेरी बेबी गर्ल के साथ हुई। तो बस दैट्स इट। इस video बनाने का यही मकसद था कि अगर आपको इस तरह की चीज़ें दिखती हैं तो आप एक मन मन में अनुमान लगा सकते हैं, बट श्योर नहीं हो सकते हैं। तो बस फन वे में आप देखिए, आपको अच्छा लगता है तो खुश हो जाइए, क्योंकि कई बार हमें बहुत सारे अल्ट्रासाउंड के रिपोर्ट्स पढ़ते हैं, हमें बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। आप अंदाजे लगाते रहिए, फाइनल सरप्राइज तो आपको गॉड ही देने वाला है और जो भी देगा बहुत अच्छा देगा। अगर ये video आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे दोनों चैनल को विजिट करिए, twins my world और twins my world care को, और चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching twins my world.